हम बात कर रहे हैं सर residential status का। अगर हम इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें कि क्या है सर residential status, तो residential status में एंड टोटल इनकम, चैप्टर का नाम ये है। तो इसका फर्स्ट पार्ट जो था that is हमारा residential status का, वो हम सीख चुके हैं। हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था फर्स्ट पार्ट, है ना। हमने लास्ट क्लास में फर्स्ट पार्ट डिस्कस किया था, that is आपका एक तो स्टेटस बताना है और एक आपको बताना है इसका इनकम कैसे निकाले। तो आज का कॉन्सेप्ट रहने वाला है सर इनकम निकालना सीखेंगे। तो सर स्टेटस बहुत सारे बच्चे नए हो सकते हैं तो उनको अब प्रीवियस क्लास देखनी पड़ेगी। तो स्टेटस की हम बात करें तो स्टेटस में क्या था, दो चीज़ें थी इसको चेक करने के लिए। एक था हमारा भैया बेसिक कंडीशन चेक कर लो और एक था हमारा एडिशनल कंडीशन चेक कर लो। बेसिक कंडीशन में पहला नंबर पे था एक या फिर एक दूसरा नंबर, दोनों में से कोई एक चेक कर लो। ये बोलता है एक सौ बयासी दिन रह लो और ये बोलता है साठ दिन या फिर आपको तीन सौ पैंसठ दिन रहना है इंडिया में लास्ट फोर ईयर में। बस एडिशनल कंडीशन में दो है, एडिशनल कंडीशन नंबर वन और एडिशनल कंडीशन नंबर टू। यहाँ पे आपको दो बार रेजिडेंट होना है और यहाँ पे सात सौ तीस दिन रहना है। ये पिछले सात सालों में रहना है और ये पिछले दस सालों में प्रूफ करना है। कुछ इसके एक्सेप्शन वगैरह भी हमने देख लिए थे और इसके बेसिस पे हमने कुछ डेज वगैरह कैलकुलेट करना सीखा था। आज सीखेंगे इनकम, और इनकम कब इंडिया की इनकम मानी जाएगी और कौन-कौन ऐसा पर्सन है जिसको टैक्स देना है, हम इस बात पे डिस्कस करने वाले हैं आज कि इनकम कैसे, टैक्स लाइबिलिटी और इनकम की हम लाइबिलिटी तो नहीं, खैर इनकम की पहले हम बात कर लेते हैं। चलिए, तो सर इनकम कैसे निकालोगे आप? इनकम देखिए पहले समझते हैं फिर हम आ जाएंगे आगे। जैसे मान लो आपके सामने सिंपल सी बात करें तो जो आपके पास ये इंडिया है, अगर इंडिया की बात करें हम, जो इंडिया है तो आपका ऐसा भी हो सकता है कि इंडिया के जो बाहर है, जो इंडिया के बाहर कंट्री है, यहां से पैसा आपके पास यहां आ सकता है।
जैसे मान लो कि हम बहुत सारे लोगों का, या मैं अपनी बात कर लेते हैं या किसी का भी, कि हमारा कुछ इनकम आउटसोर्स है। यूट्यूब का ले लो आप, यूट्यूब से आपको पैसा मिल रहा है, इंडिया से थोड़ी मिल रहा है। पैसा कहाँ से आ रहा है? यूएस से, क्योंकि वो यूएस डॉलर में मिलता है। तो पैसा कहाँ से आ रहा है? यूएस से आ रहा है। ऐसा पॉसिबल है कि यहाँ से पैसा यहाँ आया, तो हमें ये बात समझना होगा कि भैया इस इनकम पे हमें टैक्स देना है या नहीं देना। और जो इंडिया में आप कमा रहे हो बिजनेस करके, जो इंडिया में कमा रहे हो, तो ये समझना होगा इस इनकम पे टैक्स देना है या नहीं देना। यानी चाहे पैसा बाहर से आ रहा हो, चाहे हम पैसा इंडिया में कमा रहे हो, तो इस इनकम पे टैक्स देना है या नहीं देना। और अगर देना भी है तो कौन देगा, क्योंकि हमारे पास तो तीन तरीके के व्यक्ति हो गए, आरओआर हो गया, एनओआर हो गया, और तो इसमें से किसका क्या स्टेटस है दे। तो एक बात सिंपल सा फंडा याद रखना हमेशा, जो आरओआर होता है, जो कौन होता है, आरओआर, आरओआर को हर कंडीशन में टैक्स देना पड़ता है, चाहे बाहर की इनकम हो, इंडिया की इनकम हो, कोई भी इनकम हो, हर कंडीशन में। एक डीम्ड इनकम वाली बात थी, वो याद रखना इंपॉर्टेंट है, इस बार तो एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा डीम्ड इनकम वाला। सर अगर ऐसा हुआ कि हमारा एक बिजनेस यहाँ पे है और पैसा हम जो है यहीं पे रिसीव कर रहे हैं, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा? मतलब पैसा भारत में आया ही नहीं, बिजनेस कहाँ है हमारा? फॉरेन। ये फॉरेन ही हो गया ना, मैंने दूसरा स्टेट बना दिया, दूसरा कंट्री बना दिया, ये क्या हो गया हमारे लिए? तो अब आपको ये चेक करना पड़ेगा ये बिजनेस दुकान कौन सी है, क्या पता एसबीआई की ये ब्रांच हो, समझ रहे हो? अगर मान लो एसबीआई की ब्रांच हुई तब तो भाई बिजनेस तो भले बाहर है, पैसा भी बाहर आ रहा है, लेकिन कंट्रोल कहाँ से हो रहा है, कहाँ से कंट्रोल हो रहा है? तो ये चेक करना है कि आपका अगर इंडिया के बाहर बिजनेस है, पैसे भी वहीं रिसीव हो रहा है, इनकम भी वहीं कमाया जा रहा है, तो कंट्रोल चेक करिए कहाँ से है। अगर इंडिया से उसका कंट्रोल है तब हमें देखना पड़ेगा कि भैया कौन कौन टैक्स देगा और कौन कौन टैक्स नहीं देगा। अच्छा सर कंट्रोल भी चेक करना पड़ेगा। हाँ, अब ऐसा भी हो सकता है कि भैया एक बिजनेस इंडिया के बाहर है और इंडिया के बाहर है और पैसे भी बाहर ही रिसीव कर रहा है, उसका कंट्रोल भी भारत से नहीं है, तो क्या उससे टैक्स लेंगे हम? तो सिचुएशन पर डिपेंड करेगा। तो आज जो सीखने वाले हैं, हमें हर किसी का टोटल इनकम बताना है। जैसे मान लो हमारे पास इंडिया में पैसे आए ये 2 लाख रुपए और इंडिया से कमाए मैंने 3 लाख रुपए, और जो मेरा बाहर एसबीआई का ब्रांच था उस पे थे 3 लाख रुपए और वहां कमाए वो था 1 लाख रुपए। तो भैया टोटल इनकम कितनी है भारत में जिसपे हमें टैक्स देना है? क्योंकि कुछ तो इनकम भारत वाली तो समझ में आ रही है कि भैया इस पे तो देना है, लेकिन जो बाहर से पैसा आ रहा है उस पर देना है कि नहीं देना?
इसके बाद बोला गया भैया जो दूसरी तरफ से हमारा देखा जाए वहीं पे पैसा रिसीव हो रहा है क्या, उस पर भी हम टैक्स देंगे। तो सारा आज टोटल इनकम निकालना सीखेंगे। तो टोटल इनकम के लिए देखिए क्या बताया गया है, बहुत सिंपल सी बात करेंगे कि इंडियन इनकम, कौन कौन सी इनकम ऐसी है जिसको हम भारत की इनकम मान लेंगे। भाई तुम चाहे भले ही बाहर कमा रहे हो, हम किसकी इनकम मान लेंगे? और अगर भारत की इनकम मान लें तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना पड़ेगा, आपको टैक्स देना पड़ेगा। गवर्नमेंट बोलती है अगर भारत की इनकम है तो बच नहीं सकते, आपको टैक्स तो देना पड़ेगा। तो ऐसा क्या सिम्टम्स देखें, ऐसा क्या हम आ, वहां पे कंडीशन देखें, ऐसा क्या सिचुएशन देखें जिससे कि पता चल जाए भाई ये इनकम को भारत का मान लो। पहला क्या कहता है, कहता है इनकम रिसीव और deem to be receive in India during the previous year. बोला भैया पैसा भारत में आ गया या पैसा भारत में आप बोल रहे हो नहीं आया, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट बोलती है भारत में आया है, इंडिया की इनकम है, आपने कमाया कहीं हमें मतलब नहीं है। पैसा भारत में आ गया तो किसकी इनकम मानी जाएगी, बात खत्म, इंडिया की इनकम है। आप दुबई गए, दुबई में पैसे कमाए, पैसे कमा के सीधा इंडिया में ले आए आप, तो आपकी इनकम इंडिया की इनकम मानी जाएगी और उसके ऊपर भारतीय सरकार को, इंडियन गवर्नमेंट को आपको टैक्स देना होगा। अच्छा सर, और एक्रू और deem to be accrue in India, accrue का मतलब यहां पे इससे है कि भैया दुकानदारी आपकी इंडिया में है, दुकान आपका इंडिया में ही है, आप प्यूमा कंपनी है या फिर मान लेते हैं एडिडास है या फिर एप्पल का शोरूम है, तो वो पैसा कहां से जनरेट कहां से कर रहा है? जो इंडिया में शोरूम है वो तो इंडिया से ही कमा रहा है ना, तो बोलेंगे एक्रू भाई तू इंडिया में ही कर रहा है, वो रिसीव के कैटेगरी में नहीं आएगा। यानी अगर आपका दुकानदारी, आपका बिजनेस, आपका धंधा अगर मान लो कि इंडिया के अंदर चल रहा है तो भूल जाओ भैया कि तुम पे टैक्स नहीं लेंगे, तुमसे तो हंड्रेड परसेंट टैक्स लेंगे हम। तो दो बातें हुई, अगर बाहर से पैसे लेके आ गए तब भी आपको भारत में टैक्स देना पड़ेगा, और अगर, अगर आप भारत के अंदर अपनी दुकान खोल के बैठे हो तब भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब दुकान से मतलब ऑनलाइन भी हो सकता है, यहां से सर्विस भी दे सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, भारत की जमीन पे जहां हुए टैक्स देना पड़ेगा। इनकम रिसीव और deem to be receive in India during the previous year but accrue outside India during the previous year. Sir इस सेंटेंस का मतलब क्या है? ये तो दोनों लगभग लगभग एक ही जैसा है। मतलब कमाया गया, एक्रू का मतलब होता है कमाना, एक्रू का मतलब अभी समझना सिंपल, यहां पे ज्यादा से ज्यादा आप सोचोगे ना, वैसे तो मतलब होता है ड्यू होना, लेकिन यहाँ कमाना। एक्रू आउटसाइड मतलब कमाया भारत से बाहर गया लेकिन रिसीव इंडिया में हो जाए तो कहाँ की इनकम मान ली जाएगी, इंडिया में। यानी घूम फिर के मैंने वही वर्ड बोला है।
इनकम रिसीव आउटसाइड इंडिया, अब भैया इनकम कहाँ रिसीव हो रहा है, जैसे मान लो ये भारत है और ये मान लो दूसरी कंट्री है, ये दूसरी कंट्री है। अब इनकम कहाँ रिसीव हो रहा है, outside India during the previous year but accrue और deem to be arise in India. लेकिन भैया दुकान यहाँ है और यहाँ से पैसा सीधा कहाँ भेज रहे हो, बाहर। अब एप्पल कंपनी क्या कर रहा है, कमा यहाँ रहा है, लेकिन सारा पैसा कहाँ भेज देता है, अमेरिका भेज देता है। तो उस सिचुएशन में भी भैया कमा तुमने यहाँ लिया तो टैक्स। बहुत सिंपल सा लॉजिक लेना है, भारत के अंदर आपकी दुकानदारी है टैक्स देना पड़ेगा, और बाहर से पैसे लेके आओगे तो आपको टैक्स देना ही देना पड़ेगा। दो कंडीशन में आपको टैक्स देना है। अगर आप बाहर ही कमा रहे हो, बाहर ही खर्च कर रहे हो, भारत से कोई लेना देना नहीं, तो भाई इंडिया की इनकम तो है ही नहीं ना वो। चलो सर और क्या, <coughs> अब हम बात करते हैं फॉरेन इनकम किसको बोलेंगे, यानी भाई वहीं का कहता है both of the following condition should be satisfied. दोनों अगर बातें मिल जाएं, दोनों बोथ ऑफ द, तब मानना। इनकम नॉट रिसीव इंडिया होना चाहिए और deem to be receive in India नहीं होना चाहिए। इसके बाद इनकम डज नॉट एक्रू, मतलब आपके दुकानदारी, जैसे ये भारत है और ये भारत का बाहर है, तो दुकानदारी भी यहीं होनी चाहिए और इंडिया में पैसा रिसीव भी नहीं होना चाहिए। अगर ये दोनों काम नहीं हो रहा है तो मान लेंगे आपकी इनकम यहाँ की इनकम नहीं है, कौन सी इनकम है आपकी, फॉरेन इनकम। चलो मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं। मैंने एक केरल में अपना स्टार्टअप स्टार्ट किया है, केरल में, और वहां से पैसे कमा के मैं फटाफट से मान लो यूएस लेके चला जाता हूं, तो इनकम कहाँ की मानी जाएगी? फटाफट कमेंट में बताओ कहाँ की मानी जाएगी, कहाँ की मानी जाएगी? इंडिया की मानी जाएगी। क्यों सर ऐसा क्यों बोल रहे हो इंडिया की मानी जाएगी? भैया बिजनेस इंडिया की जमीन पे कर लिया ना आपने। अब मान लो मैंने एक बिजनेस सेटअप कर रखा है कहाँ पे, बिजनेस सेटअप कर रखा है कहाँ पे, चाइना में, और पैसा कमा के मैं भाग जाता हूं दुबई में लेके। मैं इंडियन सिटीजन हूं, पैसा कहाँ कमा रहा हूं, चाइना में, और पैसा कहाँ लेके गया, क्या भारत लेके आया? नहीं लेके आया। क्या भारत की जमीन पे पैसे कमाया? तो ये फॉरेन इनकम हो गई। समझ रहे हो? अगर पैसे भारत में लेके आ गए तब भी इंडियन इनकम ही माना जाएगा, फॉरेन इनकम नहीं माना जाएगा। इसको और एक्सप्लेन करते हैं। फॉरेन इनकम क्या कहता है, इंडियन इनकम जो है वो टैक्सेबल होगा किसके लिए, आपका ये है आरओआर। किसके लिए टैक्सेबल होगा इंडियन इनकम? आरओआर को देना है। सर इंडियन इनकम टैक्सेबल किसके लिए होगा? अच्छा अगर आपका स्टेटस एनओआर हुआ तब भी आपको टैक्स देना है। जी हाँ, किसके लिए टैक्सेबल होगा? यानी आप रेजिडेंट भी नहीं हो और भारत में पैसा कमा रहे हो तो टैक्स तो देना ही पड़ेगा। आपका स्टेटस हमें मतलब नहीं। अगर आप आरओआर हो गए ना अगर आप आर ओ आर हो गए तब भी देना पड़ेगा। आप बोलते हो सर मैं तो बीस ही दिन रुका था, बाकी भारत कमाया तो भारत की जमीन पे था, तो कौन सी इनकम होगी? भारत की इनकम होगी, टैक्स तो देना पड़ेगा उस इनकम। स्टेटस तुम्हारा आर ओ आर हो, स्टेटस तुम्हारा एन ओ आर हो, स्टेटस तुम्हारा एन आर हो, आपको टैक्स देना पड़ेगा अगर आपने भारत की जमीन पे कमाया हो या बाहर से पैसे भारत में रिसीव कर लिया हो। कहता है फॉरेन इनकम, अगर आपका आर ओ आर है, अब फॉरेन में इनकम, फॉरेन इनकम कौन सा है? कमाओ भी वहीं और रखो भी वहीं, वहीं रिसीव कर रहे हो, वहीं सब कुछ कर रहे हो, तो ऐसे इनकम को बोला जाता है फॉरेन इनकम। तो अगर फॉरेन इनकम, अगर आप आर ओ आर बन गए तो आप टैक्स देते हुए आपको टैक्स देना होगा। लेकिन सिर्फ दो टाइप है, अगर एन ओ आर बने तो आपको दो टाइप होगा। अगर आपका बिजनेस इनकम कंट्रोल होली और पार्टली इंडिया, मतलब बिजनेस में पैसा, जैसे एस बी आई की एक ब्रांच है बाहर, हर जगह एस बी आई की ब्रांच आप जाओगे तो बाहर मिल गई, और कमा भी वहीं रहा है और रिसीव भी वहीं कर रहा है, सब कुछ वहीं कर रहा है वो। अल्टीमेटली कंट्रोल कहाँ से हो रहा है? एसबीआई का चेयरमैन तो भारत में बैठा है, कंट्रोल भारत से कर रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप आरओआर हुए तो देना ही पड़ेगा भैया, चाहे कैसे भी इनकम, लेकिन एनओआर हुए तो जब ये कंडीशन पूरी करोगे तभी देना होगा। कहता है from profession setup in India foreign income not taxable. अगर प्रोफेशन सेटअप इन इंडिया है और अदर फॉरेन इनकम है तो नॉट टैक्सेबल। अभी हम इसको एक्सप्लेन करेंगे आगे चल के। और यहाँ पे तो हमारा एनआर है तो इस केस में टैक्सेबल नहीं होगा। हम अच्छे से देखेंगे, जब तक हमें ये क्लियर नहीं हो जाता तब तक देखेंगे। मेजरली हमें यहाँ से सब कुछ पता चल जाएगा। और आपको चलिए एक और बात देख लेते हैं, कुछ पॉइंट और डिस्कस करने वाली आ गई। अब मुझे बताइएगा, <laughs> मैं इंडिया का मैप ही ले लूँ ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। ये हमारा भारत, और इसको तो हटा दो भाई साइड, और वैसे भी ज़्यादा दिनों का मेहमान नहीं है ये, इसको भी हटा दो साइड, ये तो हट ही गया, इन दोनों को साइड हटाते हैं। एक ये स्टेट है, तीन स्टेट आपके सामने दिख रहे हैं, सभी को दिख रहा है ये तीनों स्टेट? कौन कौन सी जगह है? एक है इंडिया, और ये है हमारा अमेरिका, और ये है हमारा यूके, इंग्लैंड। इंडिया के अंदर ये भी आपका अंडमान निकोबार लिखा हुआ है, शायद आपको पता नहीं विजुअल हो या ना हो, ये भी इंडिया का पार्ट है। पौंडीचेरी भी किसका पार्ट है? तो यहाँ से जो ये एरिया देख रहे हो, ये यहाँ से लेके ये बॉर्डर, बॉर्डर इंडिया का ये वाला हो गया ना, तो यहाँ से लेके आपको बारह नॉटिकल माइल तक एरिया बॉर्डर इंडिया का माना जाएगा, जिसको बोलते हैं हम टेरिटरी बॉर्डर। ऐसा नहीं होता जहां से इंडिया खत्म हो गया इसके बाद यहाँ पे कोई भी आ जाएगा, नहीं, इससे 12 किलोमीटर दूर तक सेफ्टी रखते हैं कि वो हमारे सीमा में, हमारे टेरिटरी बॉर्डर, उसको हम नॉटिकल माइल में काउंट करते हैं। अगर आप यहां पे दुकानदारी करते हो, सर यहां पे दुकानदारी कैसे हो सकता है? मैंने अभी बहुत सारे, मैं यूट्यूब पे देख रहा था तो कश्मीर का कुछ ज़्यादा ही वीडियो अब थोड़ा सा ट्रेंड होने लगा है, क्योंकि वहाँ दिखा रहे हैं टूरिज्म को उनको क्या करना है। तो आप वहाँ पे झील वगैरह में जैसे ही जाओगे ना, वहाँ पे झील तो ज़्यादा है, तो आपको रेस्टोरेंट भी क्या होगा, आप जैसे चल रहे हो, आप बोटिंग कर रहे हो, बोटिंग करते करते साइड से एक नाव और आएगा, भाई साहब क्या लोगे, वो बेच रहे हैं वहाँ पे। फिर थोड़ी दूर जाओगे, फिर कोई सामान बेचने वाला आ जाएगा, कोई खाना पीना बेचने वाला, मतलब आप बोटिंग कर रहे हो और आपके साथ साथ दुकानदार आता जा रहा है। तो ऐसा यहाँ भी पॉसिबल है। तो भैया ये जमीन तो भारत की है ना, पैसा यहीं कमाया आपने, तो आपकी दुकानदारी किसी काइंड की हो, भारत के किसी कोने पे आपकी दुकानदारी हो जाए, किसी कोने पे आपकी दुकानदारी हो जाए, आपकी दुकान बन गई किसी कोने पे और पैसा यहां से कमा रहे हो, तो भैया ये भारत की इनकम है, इस इनकम को आपको इंडियन इनकम बोलना पड़ेगा। आपका स्टेटस इर्रेस्पेक्टिव कुछ भी हो, आप भले ही भारत में एक दिन रुक रहे हो या भारत में रुक भी नहीं रहे, तब भी ये इनकम पे टैक्स भारत में देना पड़ेगा। जैसे मान लो एप्पल का शोरूम खुला हुआ है, अब जो एप्पल का ऑनर है वो हर साल थोड़ी इंडिया आ रहा है, बहुत साल तो ऐसे होता है दो साल में आ गया, तीन साल में आ गया, ऐसे आ रहा है वो। लेकिन जो एप्पल शोरूम से पैसे कमाए जा रहे हैं, क्या उसको इंडिया में टैक्स देने नहीं देने? देने हैं, क्योंकि यहाँ पे आपकी क्या है, आपकी दुकानदारी यहाँ पे। इसलिए सिर्फ इस वजह से जो हमारा टेस्ला कंपनी का था, आपने सुना होगा, वो कह रहा है भैया मैं चाइना में बनाऊंगा और भारत में बेचूंगा, एक्सपोर्ट कर दूंगा बस। तो उसका कहना है भैया अपनी दुकानदारी आपको भारत में ही लगानी पड़ेगी, सब कुछ यहीं करोगे तो हम आपको यहाँ पे परमिशन देंगे, नहीं तो नहीं परमिशन देंगे। That's why अभी तक वो इंडिया में आ नहीं पाया। और इंडिया में अगर खरीदना भी चाहते हो तो इतना महंगा कर दिया है कि आपका मन ही नहीं करेगा खरीदने का। अगर बाहर तीस लाख रुपए का है तो इंडियन गवर्नमेंट ने बोली अच्छा तीस लाख में बेचोगे तो हम एक काम करते हैं चालीस लाख टैक्स लगा देते हैं, अब सत्तर लाख का खरीद लो। और आपको ये कहानी पता चलेगा कि इस तीस लाख की एक्चुअल कीमत तीस लाख की और ये सत्तर लाख की, तो आपका मन ही नहीं खरीदेगा, मैं नहीं खरीद रहा ये।
और जब आप खरीदोगे नहीं तो वो इलोन मस्क क्या होगा, वो परेशान होगा, क्योंकि इंडिया अभी सबसे बिगेस्ट मार्केट है। तो इंडिया के अंदर अगर आपकी दुकान हुई तो आपका स्टेटस कुछ भी हो, आपको पैसे देने हैं। अगर आप अमेरिका से अमेरिका से पैसे अमेरिका से पैसे अगर भारत में लेके आ गए, क्या करके आ गए, लेके आ गए, तब भी माना जाएगा ये भारतीय पैसा है भाई। किसका पैसा है ये? भारत का पैसा, आपको इसके ऊपर टैक्स देना होगा। दूसरा, आपका एसबीआई का ब्रांच यहां पे है, आपका एसबीआई का ब्रांच यहां पे है, यहां पे आपका एसबीआई का ब्रांच है, पैसा यहां से कंट्री से ही आ रहा है, यहीं से पैसा भी आ रहा है और पैसा खर्च भी यहीं हो रहा है, भारत से कोई लेना देना नहीं। लेकिन भारत में एक बैठा हुआ, भारत में एक बैठा हुआ व्यक्ति इसको क्या कर रहा है, इसको कंट्रोल कर रहा है सर। भारत में एक बैठा हुआ व्यक्ति इसको क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, इसको कंट्रोल कर रहा है कि भाई ये वाली ब्रांच घाटे में चल रही है, उसको बंद कर दे यार। भाई अमेरिका में तू वहां पे खोल के बैठा है, एक एक्स्ट्रा ब्रांच खोल ले, ज्यादा बर्डन आ गया। तो कौन बता रहा है ये सारी बातें? इंडिया में बैठा हुआ। अगर ऐसा है तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन सिर्फ दो व्यक्ति को, एक आरओआर को तो हर कंडीशन में ही देना है, एक एनओआर। एनआर बोलेगा ठीक है बच गए, नहीं देना तुम्हें टैक्स। एनआर के केस में अगर कंट्रोल इंडिया से हो रहा है तो एनआर के केस में नहीं देना, समझ रहे हो बात। लेकिन अगर दुकान हमारी यहां पे है, कहां है दुकान, और कंट्रोल यहां से हो रहा है, यहां से बोल रहा है कोई, यहां से कंट्रोल हो रहा है, तो आप दिमाग लगाओ कंट्रोल कहां से हो रहा है, यूएस से हो रहा है, और बिजनेस कहां पे है? तो बताओ इस पे टैक्स, जैसे कि एप्पल मोबाइल, आप आईफोन ले लो या एप्पल का शोरूम ले लो, यहाँ है कंट्रोल तो बाहर से ही करता है वो। आप बीएमडब्ल्यू ले लो, मर्सिडीज ले लो, जितने भी ले लो, आप एडिडास ले लो, आप जितने भी बड़ी कंपनी है, आप एमआई का फोन ले लो, कंट्रोल यहाँ से नहीं हो रहा भाई, वो कंट्रोल कहाँ से हो रहा है, चाइना से हो रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में बताऊं किसको टैक्स देना है? मैंने कहा अगर भारत में पैसे कमा लिए तो सबको टैक्स देना है, आपका स्टेटस मैटर नहीं करेगा। अब मैंने क्या कहा कि अगर कंट्रोल आपका भारत में और पैसा बाहर कमा रहे तो दो को टैक्स देना है। अगर आप आरओआर हो तो दे दीजिए, आप एनओआर हो तो दे दीजिए, अगर एनआर हो तो छोड़िए, हटाइए, मत दीजिएगा। दूसरा मैंने बताया कि भैया भारत में बिजनेस और कंट्रोल कहां से हो रहा है, अमेरिका से हो रहा है कंट्रोल। तो बताओ कौन कौन टैक्स देगा?
तीनों को देना चाहिए या दो को देना चाहिए? कंट्रोल वाली बात आ गई यहाँ पे, ध्यान रखना। तो जवाब क्या है? दुकानदारी कहाँ है? भारत में है ना, तो आप कंट्रोल कहीं से भी करो, मतलब नहीं है। आपका स्टेटस क्या है मतलब नहीं है, भारत से पैसे कमा रहे हो बस यही मतलब है, तीनों टैक्स देंगे। समझ रहे हो ना मैं क्या बता रहा हूं? मैं दो को नहीं तीन को, बच्चों ने दो को बोला है, सबको देना पड़ेगा। समझो दुकान तो यहां पे है ना भाई साहब, दुकान तो भारत पे है, भारत पे जैसे दुकानदारी हुई आप कंट्रोल जहां मर्जी से कर लो, अब टैक्स तो हम लेंगे यहाँ पे, सिंपल सा फंडा लेते हैं। हाँ दुकान आपकी इंडिया से बाहर है और कंट्रोल यहां से, तो दो को, क्योंकि दुकानदारी यहां है ही नहीं। और पैसे भी अगर अगर दुकान बाहर है और पैसे रिसीव कर लिए, कंट्रोल इंडिया से कर रहे हो, तो तो रिसीव वाला कॉन्सेप्ट लग गया ना तीनों को। बाहर ही है और बाहर ही रिसीव हो रहा है, खर्चा भी बाहर कर रहा है, बस कंट्रोल भारत से है, तब दो को। दुकान यहां पे है, कंट्रोल बाहर से हो रहा है, तो दुकान तो यहां वाला कॉन्सेप्ट हो गया ना, income accrue in India, कमाया कहां जा रहा है? भारत में, तीनों पे टैक्सेबल। अगर मान लो आपकी दुकानदारी यहां पे है, कहां पे दुकानदारी है? America, United State of America, USA. पैसा यहां कमा रहे हो और भेज रहे हो आप यहां पे, कहां भेज रहे हो? यूके में। कंट्रोल कंट्रोल सब वहीं से है, हमारा से कोई लेना ही देना नहीं है। अब किसको टैक्स देना है? अगर आप आर ओ आर बने तो बच नहीं सकते, फॉरेन इनकम होगा तब भी टैक्स ले लेंगे हम आपसे। सिर्फ किसको देना है? R O R. ऐसे इनकम को क्या बोलते हैं? Foreign income. मान लेते हैं मेरा नेपाल में एक मकान है और वहां से किराया मिल रहा है और वहीं खर्च वर्च मैं कर देता हूं, तो अगर मेरा स्टेटस आर ओ आर हुआ तो मुझे टैक्स देना पड़ेगा। एन ओ आर और एन आर के केस में मुझे टैक्स नहीं देना पड़ेगा। समझ रहे हो आप? मेन कोर को पकड़ो, भारत में पैसा आया और भारत में कमाया तो तीनों, कंट्रोल भारत से है तो दो को, और बाहर बाहर सब काम हो रहा है तो आर ओ आर तो बच नहीं सकता, बाकी दोनों बच जाएंगे, तो बाकी दोनों बच जाएंगे। <laughs> अब क्या हुआ, मान लो आप भारत में बैठे हो, आप कहां बैठे हो? भारत में। आपने यूके से पैसा कमाया, आपने कहां से पैसा कमाया? यूके से, यूनाइटेड स्टेट, सॉरी यूनाइटेड किंगडम। आपने यहां से पैसा कमाया, जॉब कर रहे थे और इमरजेंसी से आप भारत में आ गए। इमरजेंसी के कारण से आप कहां आ गए? इंडिया में। यार जल्दी जाना पड़ेगा, आपने सैलरी भी नहीं उठाई हुई, आप कहां आ गए? भारत आ गए। यहां पे आपके फ्रेंड ने, आपका जो दोस्त था यूके में, उसने सैलरी लिया और फिर सैलरी आपको भारत में ट्रांसफर कर दिया। वहां सैलरी लिया और फिर पैसे कहां दे दिए? इंडिया में दे दिया। इस प्रोसेस को बोला जाता है रिसीव नहीं हुआ अब ये, क्योंकि एक बीच में मीडियोकर आ गया, तो ये रिसीव, इसे रेमिटेंस बोला जाएगा। इसको क्या बोला जाएगा? रेमिटेंस। तो रिसीव और रेमिटेंस में फर्क है। रिसीव के केस में डायरेक्ट आपके अकाउंट में आ गया, कोई मीडियोकर नहीं है, बैंक भी नहीं है। अगर पैसा पहले बैंक के पास आ रहा है और बैंक आपसे कंफर्म कर रहा है भैया तुम्हारा पैसा आया हुआ हमारे पास आ गया है, तो वैसे तो पैसा बैंकर के पास आया है, तो ऐसे सिचुएशन में वो रिसीव माना जाएगा, क्योंकि बैंक कहां था? इंडिया में, तो पैसा रिसीव इंडिया में। लेकिन यहां एसबीआई है, पैसा यहां से सीधा गया हमारे इस वाले खाते में, तो पैसा रिसीव कहां हुआ? बाहर। अब उसके बाद एसबीआई से फिर मुझे यहां ट्रांसफर किया गया, यहां से मुझे क्या हुआ, यहां ट्रांसफर किया गया, तो उसको बोलते हैं रेमिटेंस। आप सब जो मुझे फीस दे रहे हो सब रेमिटेंस है। आपके फीस कौन देते हैं? मम्मी पापा। फिर आप मुझे ला के दे रहे हो, तो क्या है ये? रिसीव नहीं है, रेमिटेंस है। रिसीव क्या हुआ? आपके पेरेंट्स आए और मुझे फीस दे के गए, तो दैट्स कॉल रिसीव। तो आपको फर्क पता चल रहा है रिसीव और, क्योंकि जैसे पैसे यहां रिसीव हुए होंगे बाहर बाहर वहां की गवर्नमेंट बोल देगी अब भैया पैसा यहां रिसीव हो गया, हमारे यहां से कमा रहे हो, हम टैक्स लेंगे। तो अगर वहां टैक्स दे दिया तो भारत में लेने का कोई मतलब नहीं बन जाता, डबल टैक्सेशन हो जाता है। तो रेमिटेंस क्या होता है, पहले आप छोटे छोटे से वर्ड समझो। हमने एक रिसीव की बात करी, डायरेक्ट भारत में पैसा आया। एक रेमिटेंस की बात करी, कोई और लेता है फिर भारत में देता है। एक एक्रू का बात करा, एक्रू मतलब कहां पैसा कमाया जा रहा है। एक कंट्रोल की बात करी कि व्यापार बाहर है, कंट्रोल कहां से हो रहा है, ये भी चेक करना है। कुछ ऐसे इनकम है जहां के इनकम पे भारत में टैक्स बहुत कम लगता है, मतलब कि मतलब भारत के अंदर ही है वो पार्ट। पहले ये वाला पार्ट समझ में आया, ठीक है। चलो मैं कुछ एक पार्ट, कुछ क्वेश्चंस अगर अभी तो नहीं, खैर। Income deemed to be accrue arise in India, कुछ ऐसे केसेस हैं जब भारत में ही होगा और मान लिया जाएगा, रीड कर सकते हो, टेन ईयर में मैंने डाल दिया है। इनकम फ्रॉम बिजनेस आपका कहाँ कनेक्शन हो, इंडिया, तो मान लिया जाएगा भारत में ही है। Income from any property asset source income in India मान लिया जाएगा। Income through transfer of capital asset situated India, अगर भारत में ही आप सोना चांदी बेच रहे हो तो कैपिटल एसेट्स उसे बोला जाता है, तो इंडिया में मान लिया जाएगा। Income under the head of salary Bharat में, तो ये चीजें अभी धीरे धीरे, ये ना बहुत भारी भारी शब्द है, आप यकीन नहीं मानोगे। चैप्टर जब income tax स्टार्ट करना होता है तो बहुत स्टार्टिंग में हमें बहुत सारी चीजों को ना ऐसा करना पड़ता है, यार ये नहीं, नहीं बता रहे, कहीं बता दिया तो पता नहीं मतलब कि कंफ्यूजन ना हो जाए, क्योंकि अभी मैं सैलरी एक महीने लगेंगे समझाने में आपको, एक महीना लगेगा कि सैलरी होता क्या है भाई। और 18 नंबर का क्वेश्चन आएगा, आप बताओ सैलरी क्या होता है, जब मैं सिखाऊँगा तब एग्जाम में लिखोगे। 18 नंबर का क्वेश्चन आएगा सैलरी क्या होता है, ऐसे ही कैपिटल गेन में लग जाएगा आपका टाइम। तो अभी तो मैं बस बहुत, तो अभी मैं इसको ज्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा सर। हाँ <coughs> कुछ और बातें हैं जिसको आपको समझना पड़ेगा। भारत के अंदर ना, इंडिया के अंदर बहुत सारी इनकम पे सरकार टैक्स नहीं लेती है। हमें तो टोटल इनकम निकालना है। ये व्यक्ति है और इस व्यक्ति का टोटल इनकम निकालना है। अब टोटल इनकम आजकल के टाइम पे एक व्यक्ति एक जगह से पैसे नहीं कमा रहा, उसके बड़े सारे हाथ पैर मारता है वो, तो सारी इनकम को पहले जोड़ेंगे। जैसे ये जॉब भी कर रहा है भाई, जॉब बाहर से नौकरी करके आ रहा है, शाम को मोमोज की रेहड़ी भी लगा रहा है, तो बिजनेस भी हो गया। उसके बाद क्या करता है, सट्टेबाजारी भी कर लेता है, आईपीएल में पैसा लगाता है, तो ये कैजुअल इनकम भी हो गया। बैंक में एफडी करा रखा है, वहाँ से भी ब्याज आ रहा है। यूट्यूब पे बना रहा है वीडियो, वहाँ से बाहर से भी पैसे आ रहे हैं भाई। तो एक व्यक्ति की एक इनकम नहीं है। प्रॉपर्टी डीलर का भी काम करता है भाई, दुकानदारी पे बैठता है, कोई आता है बोलता है मकान बिक रहा है मेरा ही अपना है, खरीद ले, प्रॉपर्टी डीलर का कैपिटल गेन भी कर रहा है वो। तो बड़े आ, बड़े सारे यहाँ पे बिजनेस कर सकता है। उन सभी इनकम को जोड़ेंगे। गाँव में खेत भी है भाई, वहाँ से भी पैसा आ रहा है। तो सभी इनकम को जब हम इसके जोड़ लेंगे, सभी इनकम को, सभी इनकम को जोड़ेंगे, तब बोलेंगे भाई तेरी टोटल इनकम ये हो गई और इसके ऊपर तुझे टैक्स। और आज के टाइम पे जब से पैन कार्ड बना है ना, आधार कार्ड हुआ है लिंक पैन कार्ड से, <clears throat> आप बोलोगे मेरे गाँव में खेत नहीं है, कंप्यूटर बोलेगा आपके गाँव में है खेत, और देखो यहाँ से इतने किलो आपने अनाज बेचे हैं। आप बोलोगे बैंक से मेरे को ब्याज नहीं मिला, कंप्यूटर बता देगा एसबीआई से इतना ब्याज मिला है, पीएनबी से इतना ब्याज मिला है और इस दिन मिला है। तो सारी इनकम की डिटेल ऑलरेडी है सरकार के पास। वो तो बस आपको बोलते हैं, मौका देते हैं कि तुम झूठ मत बोलो, सही सही बता दो। झूठ बोलोगे तो फिर हम तुमसे थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा लेंगे बस, जिसे हम पेनल्टी बोल देते हैं, फाइन बोल देते हैं, income tax की रेट के नाम से जानते हैं। उनको सब पता है income tax को। आधार कार्ड और पैन कार्ड आपस में लिंक हुए, आपकी एक एक बात की जानकारी पता है।
सब कुछ। आप कहाँ पैसे खर्च रहे हो, आपके पैसे कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, सारी जानकारी है। और जो उनको समझ में नहीं आता कि ये पैसे कहाँ से आए, फोन करके बुला लेंगे, आ जाओ भाई ये पहले मुझे बताओ कहाँ से पैसे आए। फिर आपको वहां पे क्या देना पड़ेगा, एक्सप्लेनेशन। तो भाई इतनी सारी इनकम जोड़नी पड़ेगी, लेकिन भारत सरकार बोलती है कि भाई इतनी सारी अगर हर जगह की इनकम करेंगे तो ये तो बड़ा मतलब कि परेशान हो जाएगा, एकदम दब सा जाएगा, बहुत एकदम सा परेशान हो जाएगा यार, सारी इनकम को कैलकुलेट करके तो इनकी बहुत इनकम है। तो सरकार बोलती है चल यार ठीक है, थोड़ी बहुत हम रिलैक्सेशन देंगे, इन इन इनकम पे हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे। आप किसान हो तो अच्छा काम कर रहे हो, अब पता है किसान को अगर हम बेनिफिट्स वगैरह नहीं देंगे फिर आंदोलन हो जाएगा, तो बोलते चल भाई तेरी इनकम पे टैक्स नहीं लेंगे। अगर एग्रीकल्चर, किसान का जो पैसा होता है उसको क्या बोलते हैं, इनकम, इसके ऊपर टैक्स नहीं लेंगे। लेकिन कुछ किसान चालाक होते हैं, राइस यानी चावल की खेती करी, फिर उसको पैकेट में बना के प्रीमियम क्वालिटी में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो बोलेंगे भाई अब तू किसान तो सिर्फ तभी तक था जब तक तू चावल उगा रहा था, अब तू एक्सपोर्ट कर रहा है तो तू बन गया बिजनेसमैन। जब तक तेरा चावल बना तब तक की इनकम पे माफ करेंगे, बाकी जो तू एक्सपोर्ट कर रहा है उस पर हम टैक्स लेंगे। ऐसा ज्यादातर चाय के केस में होता है, कॉफी के केस में होता है, क्योंकि चाय के केस में उसके अंदर ज्यादा चाय की पत्ती जो होती है, थोड़ा बहुत प्रोसेस ग्राइंडिंग वगैरह करके, तो सरकार ने वहां पे कुछ रूल लगाए हुए हैं कि पैंसठ परसेंट सत्तर परसेंट सारी बातों को देखेंगे। अभी सिर्फ याद रखना है कि अगर आप किसान हो तो आपसे टैक्स नहीं लेंगे। एक व्यक्ति बोलता है सर मेरे नेपाल में बहुत सारी जमीन है और वहां बड़ी खेती करके मेहनत करके लाया हूं पैसे, मैं तो किसान हूं। बोला भाई भारत में किसान होना ज्यादा जरूरी है, और अगर आप फॉरेन में किसान हो तो मतलब नहीं है पूरा टैक्स लेंगे। यानी आप एग्रीकल्चर इनकम, किसान से जो पैसा आएगा उसको क्या बोलेंगे, एग्रीकल्चर इनकम। अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम, एग्रीकल्चर इनकम यानी अगर आपकी खेती से इनकम हो रही है तो इसके ऊपर हम टैक्स नहीं लेंगे, इंडियन गवर्नमेंट ने फैसला किया और ये सेक्शन टेन के अंदर गवर्नमेंट ने बताया। अभी सेक्शन वेक्शन इतना भारी बातें नहीं कर रहे हैं कि आपसे इस पर टैक्स लेंगे नहीं, लेकिन आपको किसानी कहाँ करनी है, भारत के जमीन पे। आप शहर में करो, गांव में करो, कहीं भी करो, भारत की जमीन पे होना जरूरी है। तो एक तो किसान से टैक्स नहीं लेंगे, दूसरा <clears throat> अब गिफ्ट, अभी शादी हुई है और वहां पे मैंने सुना है बहुत सारे गिफ्ट, सुना क्या वही है कि किसी ने सुना ही नहीं, यूट्यूब पे जो आता रहता है वही देख रहे हैं कि बोल रहे हैं कि घड़ी दी है दो दो करोड़ रुपए की। अब जब दो करोड़ घड़ी दी है तो बहुत, बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो बाहर वालों ने बहुत सारे ज्वेलरी दिए होंगे, बहुत सारी चीजें दी होंगी। आप ये समझना कि ये शादी जो है ये बिजनेस हुआ है, शादी नहीं है।
आप सभी लोगों को पता है कि ये शादी हो रही है, शादी हो रही है, बिजनेस है। इंडिया के कानून में एक यही ऐसा जगह है जहां पे कानून के अंदर मान लो लूप होल्स मान लो या दिक्कत है। इंडियन जब भी कभी होता है ऐसा, बोला गया शादी पे जितना मर्जी गिफ्ट दे दो, जितना मर्जी गिफ्ट दे दो, टैक्स ही नहीं लगेगा। अब मान लो मेरी एक कंपनी है, सपोज करना मेरी कंपनी है, मान लेते हैं रिलायंस कंपनी एक है और एक कंपनी दूसरी कंपनी मान लेते हैं, सपोज करो एक दूसरी company X Y Z company मान लेते हैं। अगर Reliance company X Y Z company को खरीदेगा, मेरी company X Y Z company का वैल्यूएशन पता है क्या, मान लेते हैं कि पांच पचास लाख रुपए है, एक एग्जांपल ले लिया पचास लाख, या मान लो पचास करोड़ रुपए है, और रिलायंस कंपनी ने इसको सौ करोड़ में खरीदने के लिए तैयार होगी, तो मैंने कितना कमा लिया? इस पचास करोड़ पे मुझे टैक्स देना पड़ेगा बीस परसेंट यानी दस करोड़ रुपए। या कोई भी एसेट्स मैं बेच देता हूं, मेरे पास कुछ भी है तो मुझे इस पे क्या देना पड़ेगा, टैक्स। अगर आपने ये फ्री फंड में किसी को दे दिया, फ्री फंड में दे दिया किसी को, तो साफ है कि भाई टैक्स बचाने के लिए पैसे तो तुमने ले लिए होंगे, कैश में ले लिया होगा। गवर्नमेंट बोलता है फ्री में दिया कोई बात नहीं, हम मान लेंगे तेरी इनकम इतनी होगी और तेरे से टैक्स ले लेंगे। आप बोलोगे यार मैंने अपने फ्रेंड को एक काम किया है कि आ, मैंने एक गोल्ड की चेन दे दी पांच लाख रुपए का। गवर्नमेंट बोलेगा ठीक है तूने दे दिया, कितने का खरीदा था ये बता। बोले पुराने खरीदे थे, दादाजी के टाइम के पड़े हुए थे। बोला बीस हजार का खरीदा था, हाँ। अब कितने का? पांच लाख का था, चार लाख अस्सी हजार पर टैक्स दे दे। तूने फ्री में दिया, तू समझ चार अस्सी का मेरे हिसाब से तूने क्या करा, उसको बेच दिया है, तू मुझे उस पर क्या दे दे, टैक्स दे दे। तो शादी के टाइम पे एक मान लो ये बोला गया कि शादी पे जितना मर्जी गिफ्ट दे दो, जितना मर्जी क्या कर दो, गिफ्ट दे दो, किसी तरीके का गिफ्ट दे दो, उस पर टैक्स हम नहीं लेंगे, उस पर टैक्स क्या है, माफ है, एग्जेम्प्ट है। तो जितने भी गिफ्ट मिले होंगे और जिसने दिए होंगे, ना तो देने वाले से क्वेश्चन पूछा जाएगा ना लेने वाले से क्वेश्चन पूछा जाएगा। मतलब अब शादी के ओकेशन पे हमें गिफ्ट मिला है और एक हमने दिया है, दोनों में फर्क है। मिला है वो टैक्सेबल हो जाएगा, जो दो दो करोड़ की घड़ी लेके गए उनको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन जिसने दिया है उसको वो अंबानी के लिए टैक्सेबल। तो on the occasion of marriage अगर कोई भी गिफ्ट आप रिसीव करते हो, आप रिसीव करते हो, जिसकी शादी हो रही है उसकी बात कर रहे हैं, ये नहीं क्या जिसको जिसको गिफ्ट दिया है वो तो ओकेशन ऑफ मैरिज नहीं था ना, वो तो अटेंड करने गया था। जिसकी शादी हो रही है अगर उस टाइम पे कोई भी गिफ्ट लोगे, उस केस में आपको उस पर टैक्स नहीं देना है। इसलिए बहुत आप देखोगे ना जितने भी रिचेस्ट पर्सन उनका डाइवोर्स बहुत होता है। क्या कारण है उनका डाइवोर्स होता है? उनको दूसरी शादी करनी है। और कई बार आप देखोगे पहले उस लड़की को डाइवोर्स दे दिया और कुछ दिनों बाद फिर से उसी से शादी कर ली। तो ये चक्कर क्या चल रहा है?
और उनके डाइवोर्स ऐसे नहीं होते, उनके डाइवोर्स क्या होते हैं, लीगली होते हैं, डॉक्यूमेंट पे होते हैं। तो पहले डाइवोर्स दे दिया, फिर पता चला यार चल अब उससे ही शादी कर लेते हैं। तो लोगों को लगता है कि यार डाइवोर्स दे दिया, बेकार है, गंदा है। भाई वो टैक्स प्लानिंग कर रहा है, तुम्हें समझ में नहीं आ रहा। अपनी बीवी के नाम पे कुछ ट्रांसफर करना होगा तो तो टैक्स लग जाता है, डाइवोर्स दे के दे दिया टैक्स ही नहीं लगेगा। फिर से अगर कुछ किसी से रिसीव करना हो तो शादी कर ली आपस में, ला भाई मेरे को दे दे, टैक्स ही नहीं लगेगा। तो ये सब क्या है, टैक्स प्लानिंग है। अगर मुझे कहीं से एक करोड़ रुपए का सामान लेना है तो तीस परसेंट सीधा सीधा टैक्स लग जाना है। एक काम करते हैं, शादी कर लेते हैं, तू शादी पे गिफ्ट दे दे, टैक्स ही नहीं लगेगा यार, तो बच गए ना तीस लाख रुपए। तो ये शादी के टाइम पे ऑन the occasion of, पहली बात बताई, अगर आप खेती करते हो तो आपसे टैक्स नहीं लेगी भारत। अगर आप marriage on the occasion of marriage, तब भी आपसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। अगर अपने रिलेटिव को गिफ्ट देते हो, पापा ने अपने बेटे को दे दिया, लैपटॉप दे दिया, कंप्यूटर दे दिया, बाइक दे दिया, उसमें भी टैक्स, क्योंकि gift is a also income. अगर आपको कोई गिफ्ट दे रहा है तो वो आपका क्या है, इनकम ही है। अगर ऐसा इनकम वाला कॉन्सेप्ट नहीं आता तो सभी गिफ्ट ही ले रहे होते हैं, सरकार टैक्स ले ही नहीं पाता। तो बोला गया शादी पे जितना मर्जी गिफ्ट दे दो तो उससे, अब रिलेटिव से जितना मर्जी ले लो, लेकिन अब रिलेटिव में डेफिनेशन है, बोलते हैं वो मेरे दूर के चाचा हैं, वो नहीं चलेगा, मेरे गांव के चाचा हैं, नहीं चलेगा। तो रिलेटिव का मतलब होता है ब्लड रिलेशन, आपके मम्मी पापा चाचा भाई बहन, नाना नानी नहीं, अलग हो गया। तो आपके जो ब्लड रिलेशन बोलते हैं ना, जो आपके बोलते हैं खूनी रिश्ता, <laughs> जो खून का रिलेशन है, वहां से गिफ्ट मिलेगा तो वही रिलेटिव। हम जब अदर सोर्स करेंगे ना तो वहां पे पूरे रिलेटिव बताऊंगा कि वाइफ रिलेटिव है, वाइफ के भाई रिलेटिव नहीं है, ठीक है ना। तो वहां पे सारे केसेस को देखेंगे कि रिलेटिव कौन है। वाइफ रिलेटिव हो जाएगी लेकिन मंगेतर रिलेटिव नहीं होगी। होता है ना कि एंगेजमेंट एंगेजमेंट हो गया, उसने कुछ गिफ्ट दे दिया, भाई रुक जा अभी रिलेटिव नहीं है, तेरे को टैक्स तो देना पड़ेगा। शादी कर लेता तब गिफ्ट दे देता। तो किसान हो आपसे टैक्स नहीं लेंगे। अगर आप शादी के मौके पे पैसे रिसीव कर रहे हो आपसे टैक्स नहीं लेंगे। अगर रिलेटिव पैसे दे रहे हैं आपको तो भी टैक्स नहीं लेंगे। आगे बोला गया, मैंने तीन बातें बोली। Number one agriculture income, number दो आपका गिफ्ट चल रहा है, ये गिफ्ट कब, अगर आप मैरिज पे लेते हो नहीं टैक्स देना, रिलेटिव से लेते हो नहीं टैक्स देना। अब नॉन रिलेटिव भी तो है, दूसरे भी देते हैं, बर्थडे किया वहां पे गिफ्ट आ गया, तो बोला नॉन रिलेटिव से जब देगा आपको तो टैक्स लेना है, तो ऐसे तो बर्थडे पे गिफ्ट देना ही बंद कर देंगे लोग। तो बोला रुक जाओ, ज्यादा महंगा नहीं लेना, पचास हजार रुपए तक अगर आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक आप एक पर्सन से, सिंगल पर्सन से, इंडिविजुअल से, अगर आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक का गिफ्ट लेते हो तो माफ है। अगर पचास हजार एक रुपए भी लोगे तो आपके पूरे इक्यावन हजार रुपए, पचास हजार एक रुपए पे पूरा टैक्स देना पड़ेगा। यानी अगर नॉन रिलेटिव और मैरिज का ओकेशन नहीं है, बर्थडे हो गया, पार्टी हो गया, ऐसे ही दे दिया, अगर आपने गिफ्ट ले लिया है तो उस गिफ्ट पे आपको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन पचास हजार रुपए से जो अमाउंट होगा, या पचास हजार या उससे कम पे नहीं लगेगा, पचास हजार से ऊपर सभी को एग्रीगेट कर लिया जाएगा, सबने दिया है। मान लो आपके उस रिलेशन पे आपके फ्रेंड ने दिया, आपके मान लेते हैं कि किसी और दोस्त के दोस्त ने दे दिया, जितने भी दिए सबको काउंट करेंगे, पचास से ऊपर चला गया, चलो भाई इस पर टैक्स लग जाएगा। अब एक रुपए भी ऊपर होगा तो टैक्स देना पड़ेगा। यानी गिफ्ट के केस में मैरिज में टैक्स है क्या? अगर मेरा residential status R O R है तो क्या मैं टैक्स दूंगा क्या? जब सरकार मना कर रही है मत लो टैक्स, तो मेरा स्टेटस कुछ भी हो नहीं दूंगा ना भाई मैं। क्या आप रिलेटिव से लोगे तो क्या टैक्स लगेगा? नहीं लगेगा। लेकिन अगर मैं नॉन रिलेटिव से ले रहा हूं और शादी वाले ओकेशन को छोड़ के नॉन रिलेटिव से ले रहा हूं तो मुझे टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन डिपेंड कितने अमाउंट का है, पचास से कम का या पचास हजार तक है तो चलेगा, और पचास हजार से ऊपर हुआ तो सब पे लग जाएगा, फिर तो फिर नहीं बच सकते आप। साथ के साथ बोला गया भैया आपके कुछ ऐसे इनकम होते हैं, बहुत सारी गवर्नमेंट ऐसी होती है कंट्री की जो उनसे टैक्स नहीं लेते। जैसे भारत के अंदर बोला जाता है जिसको भारत रत्न दिया जाता है, गवर्नमेंट उससे बहुत सारे टैक्सेस के बेनिफिट्स मतलब दे देती है, हम नहीं लेती उससे टैक्स। तो किसी कंट्री में आपको ऐसी उपाधि, ऐसे लेजेंडरी आपको मिला हुआ है, तो वो टैक्स आपसे वहां की गवर्नमेंट नहीं ले रही है, तो ऐसे इनकम को या वहां की गवर्नमेंट लेना ही नहीं चाहती आपसे वो टैक्स, उसे बोलते हैं past untaxed income. Past untaxed income क्या बोलते हैं? Past taxed income. Sir past untaxed income का मतलब बाहर की गवर्नमेंट ने आपसे फॉरेन इनकम था उससे टैक्स नहीं लिया, तो अब भारत में लेके आ जाओगे तो गवर्नमेंट ने बोला उन्होंने माफ कर दिया तो हम भी माफ ही कर देंगे, हम भी नहीं लेंगे आपसे टैक्स। आपका स्टेटस कुछ भी हो, R O R N O R जो भी हो, रिस्पेक्टिव हो एनी स्टेटस, आपसे हम टैक्स नहीं लेंगे। जाओ, कौन से इनकम पे? Past untaxed income. तो कुछ चीजें हमने देखा, उसी को मैंने सभी को एक सिस्टमेटिक फॉर्मेट में क्या करा, लिख दिया है, कौन कौन टैक्स देगा कौन नहीं देगा। अगर आपको ये चीजें याद है तो कोई भी ऐसा इस पे क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, कोई भी टोटल इनकम, तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो आप नहीं कर पाओगे। पहले क्या बोला, इनकम एक्रू, समझ में आया, मतलब कमाया।
अराइज होना कहां, इंडिया में, तो कौन टैक्स देगा? आपका स्टेटस। यस यस का मतलब आपका स्टेटस कुछ भी हो, आर ओ आर है दोगे, एन ओ आर है दोगे, एन आर ओ तब भी दोगे, इंडिया में कमा रहे हो ना पैसे। अगर इनकम रिसीव और deem to be receive in India, मतलब रिसीव कर लिया या सरकार बोल दे ना भाई तूने रिसीव किया है, इसके ऊपर सेक्शन लगा हुआ है, लॉज लगा हुआ है, तब भी तुम्हें क्या करना पड़ेगा, आपका स्टेटस कुछ भी हो आपको टैक्स देना पड़ेगा। इनकम रेमिटेड टू इंडिया, अब मैंने शायद यहां पे एक गलत बोल दिया, दो को देना पड़ेगा, सिर्फ एक को देना पड़ेगा और बाकी दो को, यानी आर ओ आर में तो सभी हैं। खैर रेमिटेड का मतलब समझ में आया? रेमिटेड मतलब पैसे वहीं रिसीव हो गए, बाद में आपके पास आए, उसको क्या बोलते हैं? रेमिटेड। क्वेश्चन क्लियर बोलेगा इनकम रेमिटेड है तो आपको पता करना पड़ेगा। एक व्यक्ति है, मान लेते उसको बोला गया भाई पांच लाख रुपए के ऊपर टैक्स निकालो और वो एनओआर है और रेमिटेड किया है, तो इसका आंसर क्या होगा? नहीं देगा टैक्स, क्योंकि उसका स्टेटस क्या है? एनओआर। सिर्फ आप आरओआर में दोगे। बिजनेस इन इंडिया, बिजनेस कहाँ है और कंट्रोल कहाँ हो रहा है? Outside India. बिजनेस कहाँ है? इंडिया। तो इंडिया में जब बिजनेस है तो भाई तुम तो बिजनेस पे ही कमा रहे हो, तब तो तुम्हारा स्टेटस मैटर ही नहीं करेगा, तो तू कौन टैक्स देगा? तीनों टैक्स देंगे। इसके बाद बिजनेस आउटसाइड इंडिया यानी भारत के, लेकिन कंट्रोल कहां से हो रहा है? तो भाई तो उस केस में दो टैक्स देंगे। कौन कौन देंगे? दो। एनआर अगर है आपका स्टेटस, एनआर समझ पा रहे होगे, नॉन रेजिडेंट, बेसिक कंडीशन भी पूरी नहीं करी तो बोला छोड़ो हटाओ, आपसे नहीं लेंगे टैक्स। पास्ट अनटैक्स्ड इनकम क्या बताया? जब वहां की गवर्नमेंट ने छोड़ दिया तो हम भी नहीं लेंगे टैक्स, छोड़ो। अगर भारत में आ भी गया तो नो नो का मतलब है भैया उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। Dividend income from Indian company, पहले पुराने किस कोई बच्चा पुराना देख ले वीडियो भूले भटके, income tax में सबसे बड़ी कम, कमजोरी क्या है? गूगल पे मारोगे, गूगल पे पुराना अपडेट पड़ा हुआ है, बच्चा उसी को पढ़ लेगा, या गूगल पे अगले साल का अपडेट देख लोगे उसको पढ़ लेगा, क्योंकि हम हमेशा एक साल पीछे चलते हैं। अभी करंट टैक्स सिनेरियो जो अभी बजट आएगा उस बजट को थोड़ी ना हम अपने पेपर में इंप्लीमेंट कर, जो बजट जा चुका है वो इंप्लीमेंट कर रहे हैं हम। और एक बजट अभी आया था बीच में, गया था ना आपका फरवरी में, जिसे मिनी बजट बोला गया था, वो थोड़ी हम पढ़ेंगे, वो अगले साल पढ़ेंगे बच्चे। तो गूगल पे कौन सा बजट दिखा रहा होगा? ये वाला जो गया वो हमें पढ़ना ही नहीं है। तो सबसे बड़ी समस्या ये होती है कई बार हम गूगल, और पहले डिविडेंड इनकम ना एग्जेम्प्ट था, किसी को नहीं देना, अगर इंडियन कंपनी से डिविडेंड कमाओगे तो एग्जेम्प्ट होगा। तो शायद कोई बच्चा कहीं वीडियो में एक पुरानी बुक में देखेगा तो वहां लिखा होगा dividend income in exempt in India, लेकिन फिर बाद में गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया और बोला इसको क्या करो टैक्सेबल। तो आप इंडिया कंपनी से आप डिविडेंड कमाओगे तो आपको टैक्स देना होगा, आपकी कोई भी स्टेटस हो, क्योंकि आप कहां से कमा रहे हो? India. Dividend from फॉरेन कंपनी। अब फॉरेन कंपनी से डिविडेंड आप रिसीव कर रहे हो तो आपको तीनों केस में टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन हाँ, फॉरेन कंपनी से डिविडेंड आप फॉरेन में ही ले रहे हो। मान लो माइक्रोसॉफ्ट का शेयर खरीद लिया और रह रहे हो यूएसए में, वहीं ले लिया, तो आप अगर एनओआर हो तो मत देना टैक्स, एनआर हो तो नहीं देना, आरओआर हो तो बच ही नहीं सकते भैया, फॉरेन इनकम हो गई ना वो एक तरीके से, और फॉरेन इनकम पे कौन टैक्स देगा? आरओआर को तो देना ही देना होगा। आगे क्या कहता है, income earn outside India and receive outside India, तो आरओआर तो बचेगा नहीं, बाकी दोनों, मतलब ये कौन सी इनकम हो गया, earn outside India receive outside India, तो कौन सी इनकम हो गई है, फॉरेन इनकम। कौन सी इनकम हो गई, foreign income. Agriculture income India from India, तो इस पर सरकार ने क्या बोला है, चलो तुम किसान हो माफ करते हैं इसमें। Agriculture income from outside India, outside India से और रिसीव इंडिया में हो गया, तो भारत में नहीं हो ना किसान आप, तो आप किसान ही नहीं हो, आपको टैक्स देना पड़ेगा, तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। गिफ्ट रिसीव फ्रॉम रिलेटिव नहीं देना टैक्स, रिश्तेदार से लिया है, पापा ने अपने बेटे को दे दिया, बेटे ने अपने पापा को दे दिया, हाँ आपके मौसा ने दे दिया आपको गिफ्ट, तो फंस गए, ब्लड रिलेशन वो तो अलग ही चला गया उसका सिचुएशन, तब आपका गिफ्ट रिलेटिव में नहीं काउंट होगा। हम रिलेटिव की बात ज्यादातर किसमें करेंगे, हम करेंगे अदर सोर्स वाले में, पूरा रिलेटिव अभी आपको सिंपल दे रखा होगा। Gift receive from non relative up to fifty thousand exempt, मतलब नॉन रिलेटिव से मिला तो पचास हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है। ऐसा नहीं कोई शादी ब्याह या फिर आपका बर्थडे या इस पे होना चाहिए, आपको गिफ्ट कभी भी दे दे वो। Gift receive from on the occasion of marriage, शादी पे, तो क्या बोला, टैक्स नहीं मिलेगा, टैक्स नहीं देना आपको मिलेगा, मैंने कह दिया टैक्स नहीं देना अगर ओकेशन ऑफ क्या हो, मैरिज हो। गिफ्ट रिसीव फ्रॉम एम्प्लॉयर, हाँ मालिक भी कई बार गिफ्ट दे देता है आपको, दिवाली पे देता है ना, दिवाली पे क्या देता है आपको, कंबल दे दिया, आपको मिक्सर दे दिया, जूसर दे दिया, इस टाइप का गिफ्ट जो दे दिया, तो पाँच हजार रुपए कीमत तक का क्या होगा, एग्जेम्प्ट, बाकी टैक्सेबल। तो कहता है पाँच हजार रुपए तक क्या हो भैया, एग्जेम्प्ट, और उससे ऊपर जो होगा सब टैक्सेबल। वहाँ पे क्या है, पाँच हजार का सिनेरियो है अगर एम्प्लॉयर देता है, लेकिन अगर और कोई दे दे गिफ्ट तो वहाँ पे कितना है, पचास हजार, ध्यान रखना। मालिक देगा तो सिर्फ पाँच हजार एग्जेम्प्ट है। तो ये आपको जो मैंने ये चार्ट बताया, पहले तो मैंने आपको समझाया कि भैया है क्या नहीं है, तो जो आपको ये चार्ट बताया इसी चा इसी कितने पॉइंट हो गए, पंद्रह पॉइंट, पंद्रह में से कोई भी दस पॉइंट आएगा एग्जाम में, पंद्रह में से कोई भी दस पॉइंट एग्जाम में आएगा और दस नंबर का क्वेश्चन पक्का आएगा आपके एग्जाम में।